हेलो दोस्तों, कैसे हैं सभी लोग। आज हम लोग इस क्वेश्चन में बात करेंगे कि one plus cos theta divide में वन माइनस कॉस थीटा दे रखा हो आपको, तो cosec theta plus cot theta का होल स्क्वायर अगर आपसे प्रूफ करने के लिए बोले तो कैसे प्रूफ करिएगा। तो लिखते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग यहाँ पे फ्रॉम एल एच एस पार्ट को सॉल्व करते हुए चलेंगे। तो एल एच एस पार्ट में आपको दे रखा है one plus cos theta divide में वन माइनस में कॉस थीटा। जो भी दे रखा है, जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आपको क्या करना है, इसका रेशनलाइज करना पड़ता है। रेशनलाइज मतलब समझते हो कि वन माइनस कॉस थीटा को आप लिख लोगे यहाँ पे वन प्लस में कॉस थीटा और डिवाइड में वन प्लस में अगेन कॉस थीटा। ये आपका हो गया रेशनलाइज। बस इसको सॉल्व करिए आप ज़रा। ये आपको देखोगे यहाँ पे तो ए प्लस बी के फॉर्म में है और यहाँ पर भी आपका ए प्लस बी के फॉर्म में है, तो आपको इसको लिख सकते हो ए प्लस बी यानी कि एक प्लस कॉस थीटा का डायरेक्टली होल स्क्वायर, जबकि नीचे वाले केस में ए माइनस बी और ए प्लस बी के फॉर्म में है, A minus B and A plus B के फॉर्म में है। इसके लिए हम लिखते हैं ना A square minus B square formula, तो यहाँ पे लिख सकते हैं क्या ऐसा वन माइनस में कॉस स्क्वायर थीटा है ना। अब चलिए इसको देखते हैं कि वन प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर तो आपके पास है ही, है ना, और one minus cos square theta क्या होता है, ये आपका साइन स्क्वायर थीटा के बराबर होता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे कि स्क्वायर स्क्वायर दोनों हैं तो दोनों के लिए कॉमन स्क्वायर का काम कर लेते हैं। One plus cos theta divide में साइन थीटा और पूरे के लिए एक स्क्वायर हम लोग यहाँ पर लगा लेते हैं। Again one minus sine theta plus cos theta divide में साइन थीटा, पार्शियल डिवाइड कर लिया हमने और इसका स्क्वायर कर लेते हैं यहाँ पे। ठीक है, अब वन बटा साइन थीटा क्या होता है, ये होता है आपका कॉसेक, क्या होता है कॉसेक थीटा प्लस कॉस बटा साइन क्या होता है, ये होता है आपका कॉट, तो कॉट थीटा, और इस पूरे का होल स्क्वायर है तो होल स्क्वायर रहेगा रहेगा। ठीक है, और देखिए हमारे पास हमारे पास यही लाना था कि cosec theta plus cot theta का whole square, cosec theta plus cot theta का होल स्क्वायर, that means ये आपके पास आर एच एस पार्ट आ चुका है और ऐसे ही ये आपका प्रूफ भी हो गया। ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, tata, see you. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you.